आज की इस कक्षा में हम ghataank aur ghat पाठ के प्रश्नावली 4.1 के प्रश्नों को हल करेंगे। वर्ग सात में भी आपने ghataank aur ghat के बारे में पढ़ा था, उसी कड़ी में उससे आगे हम वर्ग आठ में पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आ, इन नियमों पर आप गौर करें। आ, यहाँ मैंने सात घातांक के नियम लिखे हैं। आ, इससे आप पूर्व से परिचित हैं। वर्ग सात में, आ, वर्ग सात में आपने इन छह नियमों को पढ़ा था। अभी एक नया सातवां नियम वर्ग आठ में हमने जोड़ा है। तो आइए इसे हल करते हैं। पहला प्रश्न, आ, इसका मैं तीसरा प्रश्न ले रहा हूं। पहला का तीसरा यह है आ, एक बटा तीन का घात माइनस चार। आप गौर कीजिए कि आपने सातवें वर्ग में धनात्मक घात पढ़ा था। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं वर्ग सात के जो प्रश्नावली हैं, जो पाठ हैं, उनके लिंक डाल दें, डाल दूंगा, आप उसे भी देख लेंगे तो यह पाठ आपको ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आएगा, क्योंकि वर्ग सात में जो ghataank aur ghat है उसी कड़ी में यह उससे आगे का जो विषय वस्तु है। तो आइए इसे हल करते हैं। पहला ये तीसरा नंबर पहला का, तो यहां देख रहे हैं कि ये माइनस चार है ये घात। तो यहां पर हम देख रहे हैं कौन सा नियम हमारा लागू होगा। देखिए सातवां वाला, जब ये माइनस रहता है तो क्या होता है, ये अंदर का व्युत्क्रम हो जाता है, यानी अंश हर में चला जाता है और हर अंश में चला जाता है, और जो घात है या घातांक है ये धनात्मक हो जाता है। तो ये हमारा हो जाएगा तीन, एक बटा तीन हो जाएगा तीन बटा एक, और इसका घात हो जाएगा चार। तो अर्थात ये तीन का घात चार, अर्थात तीन को हम चार बार गुनेंगे, गुना करेंगे, तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, तो ये हो गया तीन तेई नौ, तेईस सत्ताईस या इक्यासी, तो इसका हमारा मान आ गया इक्यासी। इसी तरह से हम प्रश्न नंबर एक के पहले और दूसरे प्रश्नों को भी हल करेंगे। अब आइए प्रश्न संख्या दो देखते हैं। आ, इसका भी मैं सिर्फ एक प्रश्न हल कर रहा हूं, छठा प्रश्न। इस प्रश्न में क्या करना है, निम्नलिखित को सरल करके उत्तर को धनात्मक घातांक के रूप में व्यक्त कीजिए। आ, तो आइए इसे हल करते हैं। तीन का घात दो जोड़ दो का घात शून्य और ये ब्रैकेट है और गुना दस का घात चार। तीन का घात दो यानी तीन तिहाई नौ और दो का घात शून्य, तो हम जानते हैं कि किसी भी आधार का घात अगर शून्य हो तो उसका मान एक होता है, तो यहां हो गया एक गुना दस का घात चार, तो ये नौ जोड़ एक ये हो गया दस और ये गुना दस का घात दस का घात चार है। चलिए पुनः मैं लिखता हूं इसे साफ से, दस का घात चार। यहां देखिए दस के ऊपर कोई घात नहीं दिख रहा है, अगर कोई घात नहीं दिख रहा है इसका मतलब ये क्या है, एक है, इसका घात एक है। तो अब हम पहला वाला नियम देख रहे हैं, गुना की स्थिति में क्या होता है, घात जुड़ जाता है, तो यहां हो जाएगा दस का घात एक जोड़ चार यानी दस का घात पांच। तो ये हमारा सरल हो गया और उत्तर धनात्मक घातांक के रूप में है। इसी तरह से हम बाकी अन्य प्रश्नों को भी हल करेंगे और इन नियमों की सहायता लेंगे। प्रश्न संख्या तीन, मान ज्ञात कीजिए। चलिए इसका भी मैं पहला प्रश्न लेता हूं। प्रश्न संख्या तीन का पहला, आ, दो का घात माइनस एक और इसके ऊपर घात की घात है पाँच और गुना बत्तीस, इसका मान हमें निकालना है।
तो आ, दो का घात माइनस एक और इस घात के ऊपर घात पाँच, ये कौन सा नियम हमारा आ रहा है? तीसरा नियम यहाँ अप्लाई होगा। तो यहाँ कैसे होगा ये? दो का घात माइनस एक इंटू फाइव, ये हो जाएगा तीसरे नियम के अनुसार। गुना बत्तीस को हम लिख सकते हैं ऐसे आ, दो सॉरी दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस का ये अभाज्य गुणनखंड हो गया। ये हो गया माइनस एक को पांच से गुना करेंगे तो माइनस पांच हो जाएगा, और ये दो कितनी बार आया है? पांच बार, तो ये दो का घात पांच हो गया। अब हम पहले वाले नियम को देखते हैं। यहाँ गुना की स्थिति में क्या होता है, घात जुड़ जा रहा है, तो यहाँ हम घात को जोड़ दे रहे हैं, दो का घात माइनस पांच और ये प्लस पांच, आधार दोनों का एक है, तो माइनस पांच और पांच को जोड़ेंगे तो ये हमारा आ गया शून्य, यानी इसका मान क्या हो गया एक। ये छठे वाले नियम से इस आधार का घात शून्य है तो इसका मान हो गया एक। अब हम चौथा नंबर प्रश्न को हल करेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर। आ, ये ऐसे हमने खींच लिया। प्रश्न नंबर चार, यदि छह का घात n बटा छह का घात माइनस दो बराबर छह का घात तीन है तो n का मान ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। तो आ, ये है छह का घात n बटा छह का घात माइनस दो बराबर छह का घात तीन, या आ, ये हम दूसरे वाले नियम को देखते हैं यहाँ। तो भाग की स्थिति में आ, क्या होता है, घात घट जाता है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये भाग है, बटा का मतलब भाग हो गया ये, छह एन घटाओ घटाओ दो बराबर छह का घात तीन, या आ, ये हो गया छह एन, ये ब्रैकेट हटाएंगे तो माइनस माइनस प्लस टू और ये बराबर छह का घात तीन। तो हम देख रहे हैं कि दोनों का आधार, बाईं तरफ भी आधार छह है और दाहिनी तरफ भी आधार छह है, और इसका घात है n plus two और इसका घात है तीन, दोनों बराबर है। इसका अर्थ है ये क्या बतलाता है कि n plus two बराबर तीन, अर्थात n बराबर तीन घटाओ दो या एक। तो हमारा n का मान आ गया एक।
प्रश्न संख्या पांच, तीन बटा दो का घात माइनस तीन को किस संख्या से भाग दिया जाए कि भागफल चार बटे नौ का घात माइनस दो प्राप्त हो। तो हम मान लेते हैं कि अभिन्न संख्या x है, तो प्रश्न से प्रश्न से तीन बटा दो का घात माइनस तीन भाग x बराबर हो गया चार बटा नौ का घात माइनस दो, या तीन बटा दो का घात माइनस तीन और इसे हम लिख सकते हैं गुना एक बटा एक्स। अब देखिए चार बटे नौ को हम क्या इस तरह से लिख सकते हैं, दो बटा तीन का घात दो और इस पूरे के ऊपर है हमारा है माइनस दो, ये घात है यानी घात का घात है। तो ये हमारा है तीन बटा दो का घात माइनस तीन और गुना एक बटा एक्स। अब देखिए ये यहाँ तीसरे नियम के अनुसार घात का घात, तो क्या होता है घात का घात, ये दोनों घात गुना हो जाएगा। तो दो बटा तीन और दो को माइनस दो से गुना करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस चार। या अब आप देखें कि अगर हम इसको इधर लाएं तो ये भाग में आ जाएगा और ये इधर आ जाएगा, तो ये इस तरह से हो जाएगा तीन बटा दो का घात माइनस तीन भाग दो बटा तीन का घात माइनस चार बराबर एक्स, या x बराबर, अगर हम इस पूरे को उल्टा कर दें, इसको दाहिने को बाएं और बाएं को दाहिना लाएं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये समीकरण में आपने पढ़ा होगा। तो तीन बटा दो, तीन बटा दो का घात माइनस तीन भाग दो बटे तीन का घात माइनस चार। तो आप अब यहाँ देखें कि ये यहाँ आधार और यहाँ का आधार दोनों अलग है। अब दोनों को हम एक जैसा करेंगे, कैसे करेंगे देखिए, तीन बटा दो का घात माइनस तीन है। अब ये सातवें वाले नियम पर आ जाइए। देखिए यहाँ, यहाँ क्या हो रहा है, ये आधार को हम लोग का व्युत्क्रम ले ले रहे हैं, अंश को हर और हर को अंश में। तो ये हो जाएगा हमारा दो बटा तीन और ये जो ऋणात्मक हमारा घात था तो ये हो जाएगा धनात्मक तीन भाग दो बटा तीन का घात माइनस चार। अब देखिए ये दोनों आधार एक ही हो गया है, तो अब कौन सा नियम यहाँ लगेगा? दूसरा का नियम लगेगा। भाग की स्थिति में घात घट जाता है, तो यहाँ पर क्या होगा? दो बटा तीन का घात तीन घटाओ घटाओ चार, यानी दो बटा तीन का घात तीन, और ये ब्रैकेट हटेगा तो माइनस माइनस प्लस चार, यानी दो बटा तीन का घात सात। अर्थात जो अभिष्ट संख्या हमारी थी वो आ गई दो बटा तीन का घात सात। इसे हम लिख सकते हैं, इसलिए अभिष्ट संख्या बराबर दो बटा तीन का घात सात। इससे अगर हम इस तीन बटा दो का घात माइनस तीन में भाग देंगे तो हमारा भागफल आएगा चार बटे नौ का घात माइनस दो। प्रश्न संख्या छः, एक्स ज्ञात कीजिए ताकि दो बटा नौ का घात तीन गुना दो बटे नौ का घात माइनस छः बराबर दो बटे नौ का घात टू एक्स माइनस वन। आइए इसे हल करते हैं। आ, दो बटा नौ का घात तीन गुना दो बटे नौ का घात माइनस छः बराबर दो बटे नौ का घात टू एक्स माइनस वन। आइए इस समीकरण को हल करते हैं। तो ये बाईं ओर हम देख रहे हैं कि ये आधार यहाँ भी दो बटे नौ है, यहाँ भी आधार दो बटे नौ है और इसका गुना हो रहा है। तो ये पहले वाले नियम से क्या होगा, इसके घात जुड़ जाएंगे। तो ये हो जाएगा दो बटे नौ और ये तीन और जोड़ माइनस छः बराबर दो बटे नौ का घात टू एक्स माइनस वन। और ये दो बटा नौ का घात तीन और ये ब्रैकेट हटेगा तो प्लस माइनस माइनस छः, तो ये हो गया बराबर दो बटे नौ का घात दो एक्स माइनस वन या दो बटा नौ का घात तीन घटाओ छः कितना हो जाएगा, माइनस तीन बराबर दो बटे नौ का घात टू एक्स माइनस वन। अब देख रहे हैं कि बाईं ओर और दाहिनी ओर दोनों बराबर है और दोनों का आधार बराबर है। जब दोनों का आधार बराबर है तो दोनों का ये घात भी बराबर होना चाहिए। तो ये हो जाएगा माइनस तीन बराबर टू एक्स माइनस वन। आइए अब इधर करते हैं, बराबर माइनस तीन और ये माइनस वन इधर आ जाएगा तो प्लस वन, या that implies two x equal to minus three और प्लस वन, ये कितना हो गया, माइनस टू हो गया। That implies x equal to minus two by two, अर्थात ये माइनस वन। तो x का मान हमारा आ गया माइनस वन।